Hello guys and welcome to my YouTube channel technical friend. दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप लोग अपने redmi note 11 के फ़ोन में Navigation Button को चेंज कैसे करेंगे। अगर इसका कलर आप लोग चेंज करना चाहते हैं, कलर कैसे चेंज करेंगे, सब कुछ आप कर सकते हैं, पूरे नोटिफिकेशन बार को मैनेज कर सकते हैं अपने हिसाब से। तो गाइस वीडियो के एंड तक बने रहेगा। अगर आपको वीडियो यूजफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना। दोस्तों सबसे पहले प्ले स्टोर को ओपन करिए, यहाँ पर आपको सर्च करना है नेविगेशन बार। यही वाला एप्लीकेशन आप लोगों को दिखाई देगा, इसको डाउनलोड कर लेना है। छोटा सा एप्लीकेशन है, 10 मिलियन से ज़्यादा लोग डाउनलोड कर चुके हैं। आगे मैं आप लोगों को बता रहा हूँ इसका यूज आप लोगों को कैसे करना है। फटाफट डाउनलोड करके ओपन करिए, गो टू सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पे आप लोगों को इंस्टॉल सर्विस का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। और यहाँ पे आप लोग देखिएगा नेविगेशन बार का ऑप्शन आप लोगों को मिल जाता है, इस पर आप लोग क्लिक करेंगे। आप है इसको ऑन कर दीजिए। नेविगेशन बार के लिए आपको इसको परमिशन दे देनी है अलाउ पर क्लिक करके। जैसे परमिशन दे देते हैं फाइनली आपके फ़ोन में ये एप्लीकेशन ओपन हो जाता है, तुरंत आपके फ़ोन में नेविगेशन बार भी शो होने लगता है। हालांकि अभी ये लेफ्ट राइट में है, तो चलिए मैं इसको मैनेज भी करके दिखाऊंगा और जो काफ़ी ज़्यादा सेटिंग भी करके दिखाऊंगा। यहाँ आप देख सकते हैं सबसे पहले हाइट का ऑप्शन मिलता है। आप हाइट वगैरह इसकी एडजस्ट करना चाहते हैं, ऊपर नीचे करना चाहते हैं तो आप हाइट इसकी एडजस्ट कर सकते हैं। और इसके बाद मूव अप मूव डाउन इस भी इसको पूरे को यानी कि नेविगेशन बार को ही पूरे जो है नेविगेशन बार को ही ऊपर नीचे कर सकते हैं, मूव डाउन मूव अप। इसके बाद एडजस्ट बटन भी कर सकते हैं, लेफ्ट राइट करना चाहते हैं, इधर कम ज़्यादा करना चाहते हैं। इसके बाद आप लोगों को मिलता है फाइनली बैकग्राउंड कलर का ऑप्शन। इसका जो है बटन कलर इसका यहाँ से आप लोग चेंज कर सकते हैं, बैकग्राउंड कलर भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे बटन कलर पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे तमाम आप लोगों को कलर देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे मैं क्लिक कर रहा हूँ। आगे और जो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग फीचर आप लोगों को बताने वाला हूँ इस एप्लीकेशन के अंदर। तो पहले आप लोग नॉर्मल फीचर आप लोग देख लीजिए, यहाँ पे कुछ इस तरीके से वर्क करता है। यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए जो भी आप लोगों को कलर पसंद है। अब इसके बाद यहाँ पे आपको थोड़ा नीचे आना है और यहाँ पे देखिएगा swipe back and reset button, इस पर आप लोग क्लिक करेंगे तो लेफ्ट वाली बटन राइट साइड में चली जाती है, राइट वाली बटन लेफ्ट साइड में चली जाती है, यानी कि बटन की अदला बदली कर सकते हैं। इसके बाद वाइब्रेट ऑन टच का इसको भी ऑन आप कर सकते हैं अपने हिसाब से। और इसके नीचे आप लोग आइएगा तो यहाँ पे आप लोगों को ऑटो हाइड का ऑप्शन मिलता है। ऑटो हाइड के ऑप्शन पर क्लिक करके आप लोग जो यहाँ पे टाइम सेट कर सकते हैं, 10 सेकंड 5 सेकंड जो भी टाइम सेट कर देंगे उतने सेकंड बाद ये जो आपकी Navigation Button शो हो रही है ऑटोमेटिक हाइड हो जाएगी और ऊपर की तरफ स्लाइड करेंगे शो होने लगेंगी और आप इनका यूज कर पाएंगे। फिर 10 सेकंड बाद ऑटोमेटिक हाइड हो जाएंगे। ऊपर की तरफ आप लोग देखिएगा तीसरे नंबर पे थीम का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करने के बाद आप लोगों को यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश थीम देखने को मिल जाती है, जो कि Navigation Button के लिए थीम है। यहाँ पे अनलॉक पर क्लिक करके और जो काफ़ी ज़्यादा थीम आप लोग देखने को मिल जाती है। यहाँ से कोई भी थीम आप लोग फ्री में अप्लाई कर सकते हैं और Navigation Button का कलर लेआउट सब कुछ आप लोग अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो यूजफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए एंड चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करिए।